जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम सुनेंगे कार्तिक मास महात्म्य के बारहवें और तेरहवें अध्याय की कथा। तो पहले सुनते हैं बारहवें अध्याय की कथा। बोलिए, विष्णु भगवान की जय हो। नारद जी कहते हैं कि जलंधर के अत्याचारों से भयकंपित होकर इंद्रादिक सभी देवता भागते भागते वैकुंठ में भगवान विष्णु जी के पास जा पहुँचे। देवताओं ने अपनी रक्षा के लिए भगवान की बड़ी स्तुति की। देवताओं की दीन वाणी को सुनकर करुणा सागर भगवान विष्णु ने कहा, हे देवताओं, अब तुम सब भय को त्याग दो। मैं युद्ध में शीघ्र ही जलंधर को देखूँगा। ऐसा कहते ही भगवान गरुड़ पर जा बैठे। तब समुद्र तनिया लक्ष्मी जी ने प्रार्थना की कि हे नाथ, यदि मैं आपकी सर्वदा प्रिया हूँ और आपकी भक्त हूँ तो मेरा भाई आपके द्वारा युद्ध में नहीं मारा जाना चाहिए। इस पर भगवान विष्णु जी बोले अच्छा प्रिय, यदि तुम्हारी ऐसी ही प्रीति है तो मैं उसे अपने हाथों से नहीं मारूँगा, पर मुझे युद्ध में तो जाना ही होगा, क्योंकि देवताओं ने मेरी बड़ी स्तुति की है। ऐसा कहकर भगवान विष्णु युद्ध के उस स्थान में जा पहुँचे, जहाँ पर कि जलंधर विद्यमान था। जलंधर और भगवान विष्णु के बीच घोर युद्ध शुरू हो गया। भगवान विष्णु के तेज से कंपित देवता सिंहनाद करने लगे। फिर तो अरुण के अनुज गरुड़ के पंखों की प्रबल वायु से पीड़ित होकर दैत्य इस प्रकार घूमने लगे जैसे आंधी से बादल आकाश में घूमते हैं। तब अपने वीर दैत्यों को पीड़ित होते देखकर जलंधर ने क्रुद्ध होकर विष्णु जी को उदित वचन कहे और उन पर कठोर आक्रमण कर दिया। यहाँ पर कार्तिक मास महात्म्य के बारहवें अध्याय की कथा समाप्त होती है। बोलिए, विष्णु भगवान की जय हो। अब सुनते हैं तेरहवें अध्याय की कथा। नारद जी कहते हैं, युद्ध में दोनों पक्षों से गदाओं, बाणों और शूलों आदि का भीषण प्रहार हो रहा था। दैत्यों की तीक्ष्ण प्रहारों से व्याकुल देवता इधर उधर भाग रहे थे। तब देवताओं को इस तरह से भयभीत देखकर गरुड़ पर चढ़े भगवान विष्णु युद्ध में आगे बढ़े और उन्होंने अपना सारंग नाम का धनुष उठाया और उसकी बड़े ज़ोर से टंकार की। त्रिलोकी शाब्दित हो गई। पल मात्र में भगवान ने हज़ारों दैत्यों के सिरों को काट दिया। फिर तो भगवान विष्णु और जलंधर के बीच महासंग्राम शुरू हो गया। बाणों से आकाश भर गया। लोग आश्चर्य करने लगे। भगवान विष्णु ने बाणों के वेग से उस दैत्य की ध्वजा, छत्र और धनुष बाण को काट डाला। इससे व्यथित होकर उसने अपनी गदा उठा ली और गरुड़ के मस्तक पर दे मारी। साथ ही क्रोध से उस दैत्य ने विष्णु जी की छाती में भी एक तीक्ष्ण बाण मारा। इसके उत्तर में भगवान विष्णु ने भी उसकी गदा काट दी और अपने शारंग धनुष पर बाण चढ़ाकर उसे बींधना आरंभ कर दिया। इस पर जलंधर इन पर अपने पैने बाण बरसाने लगा। उसने विष्णु जी को कई पैने बाण मारकर उनके वैष्णव धनुष को भी काट दिया।
धनुष के कट जाने पर भगवान ने गदा ग्रहण कर ली और शीघ्र ही जलंधर को खींचकर मारी, पर उस अग्निवत अमोघ गदा की मार से भी वह दैत्य कुछ भी चलायमान नहीं हुआ। उसने एक अग्निमुख त्रिशूल उठाया और भगवान विष्णु पर छोड़ दिया। विष्णु जी ने शिव के चरणों का स्मरण किया और नंदन नाम के त्रिशूल से उसके त्रिशूल को छेद दिया। तब जलंधर ने झपटकर विष्णु जी की छाती पर एक ज़ोर का मुष्टिक मारा। उसके उत्तर में भगवान विष्णु ने भी उसकी छाती पर अपनी मुष्टि का प्रहार किया। फिर दोनों घुटने टेक कर बाहुओं और मुष्टिकों से बाहु युद्ध करने लगे। कितनी ही देर तक भगवान विष्णु उसके साथ युद्ध करते रहे। तब सर्वश्रेष्ठ मायावी भगवान विष्णु उस दैत्यराज से मेघवानी में बोले, हे रण दुर्मुद, हे दैत्य श्रेष्ठ तो धन्य है, जो इस महायुद्ध में इन बड़े बड़े आयुधों से भी तो भयभीत नहीं हुआ। मैं तेरे इस युद्ध से प्रसन्न हूँ तो मुझसे जो चाहे वर मांग ले। मायावी भगवान विष्णु की ऐसी वाणी सुनकर जलंधर ने कहा, हे भावुक, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मुझे वर दीजिए कि आप मेरी बहन और अपने सारे कुटुंबियों सहित मेरे घर में निवास करेंगे। नारद जी कहते हैं, उसके ऐसे वचन सुनकर भगवान विष्णु को बड़ा खेद हुआ, परंतु उसी क्षण उन्होंने तथास्तु कह दिया। अब विष्णु जी सब देवताओं को साथ लेकर जलंधरपुर में जाकर निवास करने लगे। जलंधर अपनी बहन लक्ष्मी और देवताओं के सहित विष्णु जी को वहाँ पाकर बड़ा प्रसन्न हुआ। फिर तो देवताओं के पास जो भी रतन आदि थे, उन सबको जलंधर ने ले लिया और पृथ्वी पर ले आया। निशुंभ को पाताल में स्थापित कर दिया। देव, दानव, यक्ष, गंधर्व, सिद्ध, सर्प, राक्षस, मनुष्य सबको अपना वंशव्रती बनाकर त्रिभुवन पर शासन करने लगा। उसने धर्मानुसार सुपुत्रों के समान प्रजा का पालन किया। उसके धर्म राज्य में सभी सुखी थे। यहाँ पर कार्तिक मास महात्म्य का तेरवा अध्याय समाप्त होता है। बोलिए, विष्णु भगवान की जय हो। अब हम सुनते हैं कार्तिक के महीने में सुनी जाने वाली राई दामोदर की कहानी। बोलिए, कृष्ण भगवान की जय हो। एक गाँव में राई नाम की एक लड़की अपनी माँ के साथ रहती थी। राई देखने में बहुत ही सुंदर थी, सुशील थी, पूजा पाठ बहुत करती थी, बहुत ही संस्कारी लड़की थी। राई भगवान कृष्ण की परम भक्त थी। बड़े ही भक्ति भाव से भगवान कृष्ण की पूजा करती थी। हर समय बस कृष्ण भगवान का ही नाम लेती थी और कृष्ण भगवान को पुकारती थी। कृष्ण भगवान को दामोदर कहती थी। एक बार भगवान कृष्ण ने सोचा कि ये लड़की मेरी बहुत पूजा करती है, बहुत सेवा करती है, क्यों ना मैं इसकी परीक्षा लूँ। तो भगवान कृष्ण उसकी परीक्षा लेने के लिए बांसुरी बेचने वाले का रूप बनाकर आए और गली गली में आवाज़ लगाने लगे कि बांसुरी ले लो, बांसुरी ले लो। जैसे ही वो राई की गली से निकलने लगे तो राई ने अपनी माँ से कहा, माँ, मुझे भी बांसुरी खरीदनी है।
तो उसकी माँ ने मना कर दिया, कहने लगी, राई, तुम्हें तो हमारी हालत पता ही है, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि तुम्हें बांसुरी लेकर दे सकूं। तो राई उदास होकर बैठ गई। राई का उदास चेहरा उसकी माँ से नहीं देखा गया। तो उसकी माँ ने कहा, देखो बेटी, मेरे पास पैसे तो नहीं हैं, ये कुछ अनाज है, इसे ले जाओ, अगर इसके बदले में वो तुम्हें बांसुरी दे दे तो ले लेना। तो राई खुश हो गई। उसने अपनी हाथों की अंजलि बनाई और उसमें अनाज लेकर चली और बांसुरी वाले के पास गई। जाकर बोली कि मुझे एक बांसुरी चाहिए। बांसुरी वाले ने पैसे मांगे तो बोली, मेरे पास पैसे तो नहीं हैं, ये कुछ अनाज है, इसे ही ले लो। तो भगवान कृष्ण ने अपने हाथों को आगे किया और वो अनाज अपने हाथों में ले लिया और लेते ही उस पर जोर से एक फूंक मारी। फूंक मारते ही अनाज में जो भूसा होता है वो उड़ा और राई की दोनों आंखों में चला गया। राई की आंखों में भूसा गया तो उसकी दोनों आंखें बंद हो गई और वो जोर जोर से रोने लगी। तभी भगवान कृष्ण वहां से अंतर्ध्यान हो गए। राई के जोर जोर से रोने की आवाजें उसकी मां तक गई तो उसकी मां घर से बाहर आई। देखने लगी तो राई बीच सड़क पर खड़ी रो रही है और वहां पर कोई भी नहीं है। वो गई तो उसने पूछा, क्या हुआ? तो राई ने सारी बातें बता दी कि कैसे बांसुरी वाले ने अनाज को हाथों में रखकर फूंक मारी और उसकी आंखों में भूसी चली गई। अब राई की दोनों आंखें नहीं खुल रही थी और वो रो रही थी। राई की माँ परेशान हो गई कि अब क्या करूं, कैसे इसकी आंखों से भूसा निकालूं। तभी वहां पर कृष्ण भगवान एक वैद्य का रूप बनाकर आए और कहने लगे कि मैं वैद्य हूँ, अगर किसी को कोई अपना इलाज कराना हो तो मुझसे करा सकता है। राई की माँ भागी भागी वैद्य के पास गई और कहने लगी कि मेरी बेटी की आंखों में भूसी गिर गई है, आप निकाल दीजिए तो आपकी बड़ी कृपा होगी। यह सुनकर कृष्ण भगवान जो वैद्य का रूप बनाए हुए थे, राई की माँ के साथ उसके घर गए और कहने लगे कि मैं तुम्हारी बेटी की आंखों से भूसी निकाल तो दूंगा, पर मेरी एक शर्त है। राई की माँ ने पूछा, क्या? तो कहने लगा कि तुम्हें अपने बेटी का विवाह मेरे साथ करना होगा। अब राई की माँ परेशान हो गई, ये भला कैसी शर्त हुई कि भूसी निकालने के बदले मुझे ब्याह करना होगा। फिर उसने सोचा, चलो कोई बात नहीं, बेटी है, आज नहीं तो कल इसकी शादी तो करनी ही है, और ये वैद्य हैं, अच्छा कमाते हैं, डरने की भी कोई बात नहीं है। तो राई की माँ बोली, ठीक है, मैं अपनी बेटी का ब्याह तुमसे करने को तैयार हूँ, पहले इसकी आंखें सही कर दो, बाद ही मैं इसका विवाह तुम्हारे साथ करूंगी। तो कृष्ण भगवान जो वैद्य का रूप लिए थे, उन्होंने राई की आंखों से भूसा निकाल दिया। भूसा निकालते ही राई की दोनों आंखें खुल गई और वो बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। अब राई की माँ ने दोनों की सगाई कर दी।
कार्तिक शुक्ल ग्यारस के दिन दोनों का विवाह निश्चित हो गया। अब राई की माँ सोचने लगी कि बेटी का ब्याह है, क्या दूं? सोचने लगी और सामान इकट्ठा करने लगी, क्या सामान लाऊं, कहाँ से लाऊं, कैसे शादी की तैयारी करूं। ऐसा सोचते सोचते सबसे पहले सुनार की दुकान पर गई और कहने लगी कि मेरी बेटी का ब्याह है, उसके लिए सोने के गहने बना दो। तो सुनार बोला, मैं नहीं बना सकता, मेरे पास समय नहीं है, मेरे पास तो कृष्ण भगवान के विवाह के गहने आए हुए हैं, मुझे तो वे बनाने हैं, मेरे पास बिल्कुल समय नहीं। राई की माँ मिठाई बनवाने के लिए जब हलवाई के पास गई तब उसने भी यही कहा कि मेरे पास समय नहीं है, मुझे तो कृष्ण भगवान के विवाह के लिए मिठाइयाँ तैयार करनी है, मैं नहीं बना सकता। बनिए के यहाँ सामान लेने गई तो बनिए ने भी कह दिया कि मेरी दुकान का सारा सामान तो कृष्ण भगवान के विवाह में जाएगा। जहाँ जहाँ भी जाती वहीं सब लोग कह देते कि हमारे पास समय नहीं है, हमें तो कृष्ण भगवान के विवाह की तैयारियां करनी है। बड़ी दुखी हो गई और अपने घर आ गई। सोचने लगी कि अब क्या करूं, शादी की तैयारियां कैसे करूं, कोई भी सामान देने को, सामान बनाने को तैयार नहीं है। आखिरकार वह दिन आ गया जिस दिन उसकी बेटी का विवाह था। सारे गांव वाले सोच में पड़ गए कि राई की माँ ने तो विवाह की कोई भी तैयारी नहीं की, शादी करेगी कैसे, आज तो इसकी बेटी की शादी है। इतने में ही ढोल बाजों की आवाज आने लगी। सारे गांव के लोग इकट्ठा हो गए कि राई की बारात आ गई है, लेकिन उसकी माँ ने तो अभी तक कोई भी तैयारी नहीं की थी। सब लोग परेशान होने लगे कि अब क्या होगा। जैसे ही राई का दूल्हा दरवाजे पर आया और राई की माँ वहां पर स्वागत करने आई तो देखा दूल्हे के रूप में स्वयं कृष्ण भगवान खड़े हैं। उन्हें देखकर तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, बड़ी खुश हो जाती है, लेकिन साथ ही साथ बड़ी दुखी भी हो रही थी मन में, क्योंकि उसने तो विवाह की कोई भी तैयारी नहीं की थी। भगवान कृष्ण ने राई के माँ के मन की बात जान ली और अपनी माया फैला दी। उसकी छोटी सी झोपड़ी बड़े महल में बदल गई। विवाह की तैयारियां होने लगी। श्री कृष्ण भगवान की माया से सारी तैयारियां हो रही थी। गहने, कपड़े, मिठाइयाँ सब तैयार रखे थे। तो माँ ने खूब ठाट बाट से राई का विवाह भगवान कृष्ण के साथ कर दिया और विदा कर दिया। भगवान कृष्ण राई को लेकर द्वारिका चले गए और वहां ले जाकर राई को उन्होंने एक अलग महल में रख दिया। अब वे हर समय राई के पास ही रहते, किसी भी दूसरी रानी के पास नहीं जाते, ना ही उनसे बात करते। यह सब देखकर तो भगवान कृष्ण की दूसरी रानियां बड़ी ईर्ष्या करने लगी राई से। ऐसा करते करते बड़ा समय बीत गया। आया सावन का महीना तो राही पीहर चली गई। तो भगवान कृष्ण ने सोचा कि सावन का महीना है, तीज का त्योहार है, मुझे राई के लिए तीज का त्योहार भेजना चाहिए। तो भगवान कृष्ण ने जरी के कपड़े, सोने चांदी के गहने एक गठड़ी में रखे, दो हंसों को बुलाया और गठड़ी देते हुए उन्हें कहा कि ये गठड़ी तुम्हें राई के पास पहुंचानी है, सीधा राई के पास जाना, बीच में कहीं भी मत रुकना। राही अप, राई अपने पीहर गई हुई है।
तो हंस बोले, ठीक है भगवान, हम राई के पास जाएंगे और ये गठड़ी उसे दे देंगे। आज्ञा लेकर हंस तो चल पड़े। जब श्री कृष्ण जी की अन्य रानियों राधा रुक्मण को इस बात का पता चला कि कृष्ण जी राई के लिए सामान भेज रहे हैं, तब उन्हें बड़ा बुरा लगा। उन्होंने हंसों को रास्ते में ही रोक लिया, अपने महल में बुलाया और कहने लगी कि तुम कहाँ जा रहे हो। तब हंसों ने सारी बात बता दी कि मैं राई के घर जा रहे हैं और भगवान कृष्ण ने सामान भेजा है। तब वे बोली कि ये तो बड़ी दूर जा रहे हो, थक जाओगे, थोड़ी देर यहाँ रुको, आराम कर लो, थोड़े मोती चुग लो। अब मोती देखते तो हंसों को लालच आ गया, वे वहीं रुक गए और हंस मोती चुगने लगे। तो रानियों ने सारा सामान तो निकाल लिया और गठड़ी के अंदर फटे पुराने कपड़े रख दिए और कांटे भर दिए और गठड़ी हंसों को दे दी। हंस सारा सामान लेकर राई के पास गए। सामान देखकर राई बड़ी खुश हुई और कहने लगी कि भगवान जी ने तो मेरे लिए उपहार भेजा है। उसने जल्दी जल्दी से गठड़ी जो खोली तो उसकी तो सारी उंगलियों में कांटे छुप गए। वो बड़ी दुखी हुई और भगवान से नाराज भी हो गई। इधर सावन का महीना खत्म हुआ, भगवान कृष्ण राई को लेने आए, लेकिन राई उनसे बोले ही नहीं। कृष्ण भगवान उसे बुलाते तो राई आती ही नहीं, दूर दूर रहती। तो भगवान कृष्ण ने सोचा कोई बात नहीं, किसी बात पर रूठी है, कुछ दिनों में मान जाएगी। लेकिन दिन बीते, महीने भी बीत गए, राई का गुस्सा फिर भी नहीं उतरा। वह भगवान से बोलती ही नहीं थी, लेकिन भगवान को भोग जरूर लगाती थी, बड़ी प्रेम से भोजन कराती थी और भोजन कराते समय उसमें दही जरूर देती थी। एक दिन भगवान कृष्ण ने सोचा कि मैं सारा दही खा लेता हूँ, राई मुझे दही जरूर खिलाती है, फिर देखूंगा कि दही कहाँ से लाएगी। तो भगवान कृष्ण ने सारा दही खा लिया। सुबह सुबह जब भगवा-, राई भगवान को भोग लगाने लगी तो देखा तो दही नहीं है। उसने सोचा कि अब भगवान को भोजन कैसे कराऊंगी। इतने में भगवान कृष्ण एक गुजरी का वेश बनाकर आए और दही बेचने की आवाज लगाने लगे, दही ले लो, दही ले लो। अब राई को तो दही चाहिए थी। वो बाहर गई और बोली कि मुझे दही चाहिए। तब भगवान बोले कि क्या बात है, तुम बड़ी उदास दिखाई दे रही हो। तो राई बोली कि कुछ नहीं, आप मुझे दही दो और अपना काम करो। तब गुजरी बने भगवान बोले कि आप भगवान से नाराज हो क्या? तो राई फिर भी कुछ नहीं बोली। बोली तुम्हें क्या मतलब, तुम अपना काम करो ना। तो भगवान कृष्ण बोले, गुजरी के भेष में तो थे ही, बोले हम सहेली बन जाते हैं, अपने अपने मन की बात आपस में कहेंगे, क्या पता मैं तुम्हारी कोई मदद ही कर दूं। तुम मुझे अपनी बात बताओ तो सही, किसी से कुछ ना कहूंगी। तो राई ने गुजरी को सारी बात बता दी। सारी बातें सुनकर भगवान तो बड़े हैरान हो गए। वो सोचने लगे कि मैंने तो जरी के कपड़े भेजे थे, सोने चांदी के गहने बेचे थे, ये कैसे हो गया। भगवान अपने असली रूप में आ गए और पूछने लगे, कहने लगे कि मैंने तो सोने के क-, गहने भेजे थे और जरी के कपड़े भेजे थे, मैंने तो तुम्हारे लिए फटे पुराने कपड़े और कांटे भेजे नहीं थे।
तो राई बोली, मुझे नहीं पता, मेरे साथ तो जो हुआ मैंने बता दिया। भगवान ने तुरंत हंसों को बुलाया और पूछा कि क्या तुम रास्ते में कहीं रुके थे? तो हंस कहने लगे, नहीं जी, हम तो कहीं नहीं रुके। फिर हंसों ने कहा कि हम जाते समय राधा रुक्मणी जी के महल में रुके थे मोती चुगने के लिए और हम कहीं भी नहीं रुके। तो कृष्ण भगवान ने अपनी रानियां बुला ली और पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया? जो गहने, जो कपड़े मैंने भेजे थे वो आपने बदले क्यों? तो रानियां कहने लगी कि हम ऐसा ना करते तो क्या करते? जब से राई आई है ना आप हमसे बोलते हैं ना हमारे पास आते हैं, अब हमें इसीलिए ये सब करना पड़ा। राई सावन में अपने पीहर चली गई, फिर भी आपको उसी की चिंता सता रही थी। आपने हमसे तो कुछ पूछा तक नहीं, आखिर ऐसी हमसे क्या गलती हो गई जो आपने हमें बिसरा दिया? तो भगवान जी बोले कि हमने आपको नहीं बिसराया, लेकिन जो हमें प्रेम से बुलाता है हमें वहां तो जाना ही पड़ता है। आप हमें प्रेम से बुलाते तो हम आपके पास भी आते। तब रानियां बोली कि हमें नहीं पता, हमें भी आपका साथ चाहिए, हमें भी आपका, हमें भी आपको भोग लगाना है, हमें भी आपकी सेवा करनी है। तब भगवान बोले, ठीक है, मैं कार्तिक का महीना तो राई को दूंगा, पांच दिन राधा रुक्मण को दूंगा और ग्यारह दिन सत्यभामा को दूंगा। इस तरह भगवान कृष्ण ने अपनी सभी रानियों को मना लिया। तभी से कहा जाता है कि जो कोई भी कार्तिक के महीने में राई दामोदर की कहानी सुनती है उन्हें अपने पति का खूब मान सम्मान और प्यार प्राप्त होता है। बोलिए राई दामोदर भगवान की जय हो। कार्तिक मास के बुधवार की कथा। बुधवार के दिन एक साहूकार का लड़का अपनी बहू लेने ससुराल जा रहा था, तो उसकी माँ ने बहुत मना किया कि बुधवार के दिन विदा कराने मत जा, लेकिन नहीं माना। ससुराल पहुंच गया और जाकर कहने लगा कि मैं अपनी पत्नी को विदा कराने आया हूँ। ससुराल वालों ने भी बहुत मना किया कि हम आज नहीं भेजेंगे, लेकिन बिल्कुल नहीं माना। बुधवार को ही विदा करा के चल दिया। रास्ते में अभी थोड़ी ही दूर चले थे कि बैलगाड़ी का पहिया मिट्टी में धंस गया। उसे निकालने लगे तो बहुत देर हो गई। इतने में उसकी पत्नी बोली कि मुझे तो बड़ी प्यास लगी है, मुझे तो पानी पीना है। वो पानी लेने चला गया। थोड़ी देर में पानी लेके आया तो उसके तो पैरों के नीचे की जमीन खिसक गई। देखा तो उसकी पत्नी के पास कोई आदमी खड़ा है और उसकी पत्नी उससे हंस हंस कर बातें कर रही है। उसे बड़ा गुस्सा आया। वो जैसे तैसे गुस्से में भुनभुनाता आगे चला। पास जाकर देखा तो उसके तो तोते ही उड़ गए। वो आदमी तो शक्ल में, रूप रंग में, वेशभूषा में बिल्कुल उसके जैसा था, जैसे उसी का जुड़वा हो।
वो सोचने लगा, ये कौन है? तब उसने पूछा कि तू कौन है? वह कहने लगा कि मैं इसका पति हूँ। तब वो बोला, ये तो मेरी पत्नी है। ऐसा कहकर दोनों आपस में झगड़ने लगे। पत्नी कभी पहले आदमी की तरफ देखे, कभी दूसरे आदमी की तरफ देखे, क्योंकि दोनों बिल्कुल एक जैसे लग रहे हैं, एक जैसे कपड़े पहने, एक जैसी शक्ल, एक जैसी वेशभूषा, कोई भी अंतर नहीं। बड़ी बहस छिड़ गई, पंचायत बुलाई गई। वहां सारी बातें सुनकर पंच बोले, बहू से बोले कि तुम्हारा पति कौन है? तब उस पत्नी ने बड़े कंफ्यूजन में, बड़े दुविधा में पड़ते हुए बुध का हाथ पकड़ लिया और कहने लगी कि यही मेरा पति है। तब उसका जो असली पति था वो जोर जोर से रोने लगा कि नहीं, ये मेरी पत्नी है। ससुराल पास में ही थी, किसी ने जाकर ससुराल वालों को भी खबर कर दी, वे भी आ गए। तब उसकी सास रोने लगी, मैंने तो कहा था बुधवार को विदा करा कर मत ले जाओ, लेकिन ये नहीं माना। अब उसका पति रोने लगा। पंचों ने करवा मंगा लिया और कहने लगे कि जो कोई भी मच्छर बन के करवे के मुंह से निकल जाएगा उसकी पत्नी रहेगी। अब बुध मच्छर बना और करवे में घुस गया। पंचों ने करवा बंद करवा दिया। सारे नगर में ढिंडोरा पिटवा दिया कि बुधवार को बहन के भाई सासरे जमाई कोई भी मत जावे। जैसे बुधवार ने उसे नाटक दिखाया किसी को भी न दिखावे। कहते सुनते हुंकारा भरते। तुलसी माता की आरती। तुलसी महारानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। धन तुलसी पूरण तप कीनो, शालिग्राम बनी पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। जाके पत्र मंजरी कोमल, श्रीपति कमल चरण लपटानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। कौन से महीने में बोई रानी तुलसा, कौन से महीने में हुई हरियाली नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा, कौन से महीने में हुई पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो।
आषाढ़ मास में बोई रानी तुलसा, सावन मास में हुई हरियाली। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। कार्तिक मास में हुई तेरी पूजा, मंगसिर मास में हुई पटरानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। धूप दीप नैवेद्य आरती, पुष्पन की वर्षा बरसानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन, बिन तुलसी हरि एक न मानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। जो कोई तुलसा जी को सवेरे गाए, श्री कृष्ण के दर्शन पाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को दोपहर को गाए, खीर खांड के भोग लगाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी माँ को शाम को गाए, श्री कृष्ण जी की आरती उतारे। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को रात में गाए, श्री कृष्ण जी के चरण दबाए। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। सभी सखी मैया तेरो यश गावे, भक्ति दान दीजो महारानी। नमो नमो तुलसी महारानी, नमो नमो। हरि की पटरानी, नमो नमो। तुलसी महारानी, नमो नमो। बोलिए तुलसी माता की जय हो, विष्णु भगवान की जय हो, लक्ष्मी माता की जय हो।